गाजीपूर में करोना संक्रमन का मामला बढ़ता ही जा रहा है। इस वज़े से लोगों में भी भाय का माहौल बना हुआ है। रवीवार याने 14 जून को गाजीपूर में करोना वारे संक्रमन के चार नए मरीज मिले हैं। इनमें दो पुरुष और दो महिलाएं हैं। आईए आपको इन तीनों मरीजों के बारे में विस्त्रित जानकारी देते हैं। इसमें एक मरीज खेतापूर, जखनिया थाना, शादियाबाद के रहने वाले हैं। ये हिलाबाद से आये थे, इन्होंने 12 जून को बेच्चू में अपना सैंपल जाच के लिए दिया था। दूसरे, तीसरे और चोथे मरीज की उम्र क्रमशाह 20, 22 और 43 साल हैं। ये करदा, कैथॉली ब्लॉक, मर्दा गाजिपूर के हैं। इनकी ट्रावल हिस्ट्री मुंबई की सामने आई है। ये ट्रेन से मुंबई से वारानासी आये थे। इसके बाद सरकारी बस से गाजिपूर और फिर टेपूर रिजर्व करके अपने घर। गाजिपूर में बढ़ते मामलों को देखकर हमारी आपसे अपील है कि ज़्यादत-ज़्यादा घरों में रहें, बिना मासक लगाए, घर से बाहर ना निकलें, वा सामाजिक दूरी बनाएं रखें। उधर यूपी सरकार ने कहा है कि ग्राम एवा मुहला निगरानी समितियों के द्वारा निगरानी का कार सक्रिता से किया जा रहा है। यूपी सरकार के मताबिक अब तक 1.2 शून्य लाख सर्विलांस टीम द्वारा, 91,48,721 घरों में 4.6 करोन लोगों का सर्वेक्षन किया गया है। प्रदेश के 75 जनपदों में 4,948 करोना के मामले एक्टिव हैं। अब तक 8,268 मरीज पूरी तरीके से उपचारित हो चुके हैं। यूपी सरकार से मिली जानकारी के मताबिक प्रदेश में वर्तमान में करोना संक्रवन का रिकवरी दर 60.72 प्रतिशत से अधिक है। गाजिपुर की ऐसे ही खबरों के लिए हमारे येट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।